भिंड सहर में हवाई फायर की घटनाएं आए दिन हो रही है हवाई फायरिंग की घटनाओं को लेकर भिंड सहर का हाउसिंग कॉलोनी रेड जोन माना जाता है यहां कोचिंग सिंटर के पास कुछ छातरों में विवाद हुआ, छातरों के एक गुट ने हवाई फायर कर लोगों के बीच संसनी पैदा कर दी पूरा मामला कोचिंग सिंटर के पास लगे CCTV कैमरे में रिकॉर्ड हो गया, कोटवाली पुलिस ने CCTV कैमरे के फुटिज के आधार पर आरोपियों की तलास सुरू कर दी है यह घटना वो धवार देर साम की बताई जा रही है, भिंड के हाउसिंग कॉलोनी के संकल्प कोचिंग के पास छातरों में विवाद हो गया, इसी समय तीन युवा के सकोटी पर सवार होकर आएं यह नकाब पहने हुए युवकों ने साम के समय हाउसिंग कालोनी में एक के बाद एक बारी-बारी से तीन से चार राउंड फायर किये हैं, इस घटना से कालोनी में दहसत फैल गी स्थानी है, लोगों ने पूरे मामले की कोटवाली थाना पुलिस को सूचना दी, कालोनी व उठाया है, हाला कि पुलिस इस मामले में कुछ भी बोलने से बच रही है, धाना प्रभारी शर्मा का कहना है कि फाइरिंग की घटनाओं को अलजाम देकर भागने वाले आरोपियों की तलास सुरू कर दी गई है, जड़ी पुलिस आरोपियों को पकड़ लेगी सर्व सुविधायोग, नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है, हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाप, आयश्मान जन आरोग योजना के तहत सभी प्रकार के मेडी क् सुविधा उपलप्त है, हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के त्वारा उप्चार किया जाता है, कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल होस्पिटाल में उप सुविधाएं, आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें, मोबाइल नंबर 9691288560 पर, या फिर संपर्क करें 756683551 पर, हमारा पता है नैशनल होस्पिटल समानतिराहा रिवा, संपर्क करें 007662359974 पर, या फिर संपर्क करें 86028859900 पर